दोस्तों आप सभी को नमस्कार। आज 3 दिसंबर है यानी संडे, और आज सुबह 8 बजे से ही काउंटिंग स्टार्ट हो गया था। चूँकि 5 राज्यों के विधानसभा का चुनाव हुआ था, विधानसभा की अलग-अलग जो सीटें थी अलग-अलग राज्यों में, उसके लिए चुनाव संपन्न हुआ था 7 से 30 नवंबर के बीच में। आज रिजल्ट का दिन था, सुबह 8 बजे से ही काउंटिंग शुरू हो चुका था। पहले 5 राज्यों का रिजल्ट आज ही आने वाला था, लेकिन रिजल्ट सिर्फ 4 राज्य का ही आया। मिजोरम का काउंटिंग कल होगा, यानी मिजोरम विधानसभा की जो 40 सीटें हैं उसके लिए जो इलेक्शन हुआ था उसका रिजल्ट कल आएगा। निर्वाचन आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट पर इस तरह की जानकारी दे दी गई है। अगर सीटों की बात करें, कुल कितने विधानसभा सीटें हैं? मध्य प्रदेश में 230 विधानसभा सीटें हैं। आपके एग्जाम के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कुल सीटों को देखते हैं, फिर आगे बात करते हैं। मध्य प्रदेश में 230 विधानसभा की सीटें हैं, Chhattisgarh में 90, Rajasthan में 200, telangana में 119, मिजोरम में 40। अब ये जो चुनाव है कितने चरणों में हुआ, जरा आप इसको भी समझ लें। मध्य प्रदेश में चुनाव एक चरण में हुआ, Chhattisgarh में चुनाव दो चरणों में हुआ। अब Chhattisgarh में चुनाव दो चरणों में इस वजह से हुआ क्योंकि वहां का एक बड़ा हिस्सा नक्सल प्रभावित है, तो इस वजह से Chhattisgarh में चुनाव दो चरणों में संपन्न हुआ। Rajasthan में एक चरण में ही चुनाव संपन्न हुआ, telangana और मिजोरम में भी एक एक चरण में चुनाव संपन्न हुआ। जिन 5 राज्यों में इलेक्शन हुआ था 7 से 30 नवंबर के बीच में, वहां पर सबसे ज़्यादा विधानसभा की सीटें कहाँ पे हैं? मध्य प्रदेश में। और सबसे कम अगर विधानसभा की सीटों की बात किया जाए तो वो मिजोरम में है, 40। मिजोरम का काउंटिंग 4 दिसंबर यानी कल होने वाला है। अब ये बात करते हैं कि 2018 में अलग-अलग राज्यों में किन पार्टियों को सफलता मिला था, किन पार्टियों का सरकार बना था। सबसे पहले बात करते हैं मध्य प्रदेश का। 2018 की अगर बात किया जाए तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस का सरकार बना था, लेकिन 2 वर्ष बाद ही कांग्रेस की उस सरकार का पतन हो जाता है, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया कुछ विधायकों के साथ कांग्रेस पार्टी को छोड़ देते हैं। उसके बाद भाजपा का सरकार बनता है, शिवराज सिंह चौहान फिर से वहां के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। अगर 2023 की बात किया जाए, आज जो काउंटिंग हुआ, आज जो रिजल्ट आया, तो वहाँ से स्पष्ट है कि मध्य प्रदेश में पुनः शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, यानी भाजपा की सरकार मध्य प्रदेश में फिर से एक बार बनने वाली है। अगर Chhattisgarh की बात किया जाए तो वहाँ विधानसभा की कुल सीटों की संख्या 90 है। वहाँ पर 2018 में कांग्रेस का सरकार बना था, लेकिन अब सरकार बनने वाला है भाजपा का, क्योंकि आज जो रिजल्ट आया है वहाँ पर भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिल चुका है। दोस्तों अगर बात करें Rajasthan का, Rajasthan विधानसभा की कुल 200 सीटें हैं। 2018 में कांग्रेस को यहां पर सफलता मिला था, कांग्रेस का सरकार बना था, लेकिन आज जो रिजल्ट आया तो आज के रिजल्ट में भाजपा को यहां पर सफलता मिला है और भाजपा का सरकार Rajasthan में भी बनने वाला है। अगर telangana की बात किया जाए, जहां पर एक चरण में चुनाव हुआ था, विधानसभा की कुल 119 सीटें वहां पर हैं। 2018 में telangana में टीआरएस, जो बाद में हो गया था बीआरएस, उसका सरकार बना था। टीआरएस का फुल फॉर्म हुआ telangana राष्ट्र समिति, बाद में उसका नाम चेंज हो गया है भारत राष्ट्र समिति। telangana में इस बार क्या हुआ? telangana में इस बार भारी उलटफेर हुआ और इस बार कांग्रेस को वहां पर स्पष्ट बहुमत मिल चुका है, यानी telangana में कांग्रेस का सरकार बनने वाला है। जहां तक मिजोरम की बात किया जाए, मिजोरम विधानसभा में कुल 40 सीटें हैं। यहाँ पर पिछली बार सफलता मिला था मिजो नेशनल फ्रंट को। और मिजोरम का अगर इतिहास को भी देखा जाए, जो विधानसभा का चुनाव हुए हैं या लोकसभा के चुनाव हुए हैं, तो वहाँ जो राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं, भाजपा, कांग्रेस, ये जो बड़ी पार्टियां हैं, इनका वोट बैंक मिजोरम में काफ़ी कम है। हालांकि रिजल्ट कल आने वाला है, लेकिन बहुत सारा कयास ऐसा ही लगाया जा रहा है कि मिजो नेशनल फ्रंट की सरकार एक बार फिर से बनने वाली है। जो वोटिंग हुआ था 7 से 30 नवंबर के बीच में, वो ईवीएम मशीन पे हुआ। पहले के समय में पेपर्स पर वोटिंग होता था, यानी मतगणना केंद्र पे अगर व्यक्ति जाते थे तो कागज़ पर वहाँ वोट डालना होता था, लेकिन अब स्थिति बदल चुका है। तो ऐसे में सवाल ये है कि क्या आज के डेट में कागज़ों का इस्तेमाल किया जाता है वोट डालने के लिए? तो जी हाँ, वो है पोस्टल बैलेट, यानी डाक के द्वारा मतदान करना। अब डाक के द्वारा मतदान कौन कर सकते हैं? क्या कोई भी व्यक्ति डाक के द्वारा मतदान कर सकता है? पोस्टल बैलेट यानी घर बैठे आप जहां भी हैं वहां से वोट डाल सकते हैं, आपको मतगणना केंद्र पर जाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन कौन व्यक्ति ऐसा कर सकते हैं, चलिए उसको समझते हैं। पोस्टल बैलेट के लिए कुछ योग्यताएं होती हैं। आखिर क्या योग्यता होता है? सर्विस वोटर, जो व्यक्ति सरकारी सेवा में है। अब्सेंटी वोटर, जो वहां पर अब्सेंट है, यानी उस विधानसभा क्षेत्र में या उस लोकसभा क्षेत्र में वो उपस्थित नहीं है। जैसे कोई व्यक्ति पटना के हैं, ठीक है, पटना में विधानसभा का चुनाव हो रहा है या लोकसभा का चुनाव हो रहा है, और वो जो व्यक्ति हैं, जो वोटर हैं, वो पटना में नहीं है, पटना के बाहर हैं, वो पटना आने में असमर्थ हैं, तो उनके लिए ये ऑप्शन हो सकता है। हालांकि इसका जो जांच है वो इलेक्शन कमीशन के द्वारा होता है, उस पर आगे मैं बात करूंगा। बहुत सारे वैसे लोग जो इलेक्शन ड्यूटी पे हैं, मान लिया कि Rajasthan में इलेक्शन हुआ, तो Rajasthan में जो इलेक्शन हुआ तो बहुत सारे जो पुलिसकर्मी हैं वो पोलिंग बूथ पर बैठे हुए थे, उनको भी तो वोट डालने का अधिकार है ना, तो वो क्या करेंगे, उनके लिए है पोस्टल बैलेट। जो सेना में है, अर्धसैनिक बलों में है, या इसके अलावा जो भारत के बाहर जो दूतावास होता है भारत सरकार का, उसमें जो लोग कार्य कर रहे होते हैं, उनके लिए भी पोस्टल बैलेट का ऑप्शन है। इसके अलावा जो व्यक्ति 80 वर्ष से ज़्यादा उम्र के हैं या जो शारीरिक रूप से सक्षम नहीं है मतगणना केंद्र तक जाने के लिए, तो उनके लिए भी ये ऑप्शन है। दोस्तों, आपको एक बात और पता होना चाहिए कि सामान्यतः निर्वाचन आयोग के द्वारा ऐसा व्यवस्था किया जाता है कि मतगणना केंद्र वोटर के घर से 2 किलोमीटर से ज़्यादा दूरी पर ना हो। इसके अलावा और किन के पास योग्यता होता है कि वो पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल कर सके, तो प्रिवेंटिव डिटेंशन यानी निवारक निरोध। प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब हुआ निवारक निरोध, और सिर्फ अगर डिटेंशन को देखा जाए तो हिरासत होता है। अब प्रिवेंटिव डिटेंशन होता क्या है, देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 को अगर देखा जाए तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 ये कहता है कि अगर पुलिस को डाउट है किसी व्यक्ति पे कि वो अपराध करने वाला है और ये डाउट कंफर्म है, तो पुलिस उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है और मैक्सिमम उसको 3 महीने के हिरासत में रख सकता है। तो अगर कोई व्यक्ति इस तरीके से गिरफ्तार हुआ है, यानी उस व्यक्ति के ऊपर दोष सिद्धि नहीं हुआ है, वो व्यक्ति बस इसलिए गिरफ्तार है क्योंकि उस पर शक था कि वो कुछ गलत कर सकता है, तो वैसे व्यक्ति को भी पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट डालने का अधिकार है। अब आपके मन में दोस्तों ये भी सवाल होगा कि अगर किसी व्यक्ति को सजा हुआ है, वो जेल में बंद है, तो क्या वो पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट डाल सकते हैं? तो ऐसा नहीं होता है, ये सिर्फ प्रिवेंटिव डिटेंशन के केस में ही होता है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया प्रिवेंटिव डिटेंशन के मामले में क्या होता है, व्यक्ति पर दोष सिद्धि नहीं हुआ रहता है, बस व्यक्ति को इसलिए गिरफ्तार कर लिया जाता है ताकि वो इन फ्यूचर कोई जुर्म ना कर सके। तो यहाँ तक तो आपने समझ लिया कि पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट देने का जो राइट है, जो अधिकार है, किनके किनके पास है। अब आगे का प्रोसेस क्या होता है, आगे अप्लाई करना होता है, यानी जिनको भी पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट अपना डालना होता है उनको अप्लाई करना पड़ेगा। कहाँ अप्लाई करना पड़ेगा? तो रिटर्निंग ऑफिसर के पास। अब जैसे देखिए विधानसभा का चुनाव अभी हुआ, तो विधानसभा चुनाव के दौरान भी जो अलग अलग विधानसभा क्षेत्र है वहाँ पर रिटर्निंग अधिकारी होते हैं, तो उस रिटर्निंग अधिकारी के पास अप्लाई करना होगा ईमेल के थ्रू, और आपको अपना पर्सनल जानकारी देना होगा। आपको इन द सेंस जो चाहते हैं कि हम पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट करें, तो पर्सनल जानकारी भी रिटर्निंग अधिकारी को देना होगा, अपना वोटर पहचान पत्र का, का फोटोकॉपी देना होगा। इसके अलावा पोस्टल बैलेट वो क्यों इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनके साथ क्या प्रॉब्लम है, ये भी बताना होगा। दोस्तों मान लिया कि एक व्यक्ति हैं जो अर्धसैनिक बल में किसी राज्य से बाहर काम कर रहे हैं, उनके राज्य के विधानसभा में चुनाव होना है, विधानसभा का या लोकसभा का चुनाव होना है, उनका इच्छा है कि मैं भी अपना वोट का इस्तेमाल करूं, तो वो पोस्टल बैलेट का सहारा लेंगे। उनको क्या करना होगा, उनको सबसे पहले अप्लाई करना होगा रिटर्निंग ऑफिसर के पास। इसके बारे में थोड़ा देर पहले ही मैंने आपको बताया। उसके बाद रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा वो जो अप्लाई किए हैं उसका जांच होगा। जांच में सब कुछ सही पाए जाने के बाद रिटर्निंग ऑफिसर उस व्यक्ति के पास, उस अमुक व्यक्ति के पास कुछ कागजात साधारण डाक के द्वारा भेज देंगे। इसके अलावा ये सारे कागजात अमुक व्यक्ति के पास रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा ईमेल के थ्रू भी भेज दिया जाएगा। सारे जरूरी कागजात, सारे जरूरी लेटर्स को भेज दिया गया। अब वो अमुक व्यक्ति क्या करेंगे, जो भी लेटर्स आया उनके ईमेल पे उसका हार्ड कॉपी वो निकलवा लेंगे। उसके बाद उनको बाजार जाकर एक छोटा लिफाफा और एक बड़ा लिफाफा खरीदना होगा। यहाँ जो हार्ड कॉपी निकला था उसमें कई तरह के कागजात थे, उसी में से एक है तेरह का भी, एक ऐसा पेज था जो तेरह का भी जिस पे लिखा हुआ रहेगा, उसको छोटे इन्वेलप पे चिपकाना है। और एक पेज होता है जो इस हार्ड कॉपी में निकला था उस पर तेरह का सी लिखा हुआ रहेगा, उसमें कटिंग करने के बाद जो तेरह का सी है उसको बड़े इन्वेलप पे चिपका देना होगा। इसके बाद हार्ड कॉपी में एक ई पोस्टल भी निकलता है। ई पोस्टल कहने का मतलब एक ऐसा कागज़ रहेगा, उस पर उम्मीदवारों का नाम रहेगा। अमुक व्यक्ति जिसको भी चाहे उस व्यक्ति को यहाँ पर वोट दे सकते हैं। यहाँ वोट डालने के बाद, यानी यहाँ टिक लगाने के बाद, ये जो ई पोस्टल वाला कागज़ है इसको छोटे इन्वेलप, यानी जिसके ऊपर तेरह का बी को चिपकाया गया था, उस स्मॉल इन्वेलप में ई पोस्टल को रख दिया जाएगा।
ये जो हार्ड कॉपी यहाँ पर निकला था, चूंकि यहाँ पर कई तरह के कागजात निकले थे, उसी में से एक है तेरह का ए। एक पन्ना होगा जिस पर तेरह का ए लिखा हुआ रहेगा। यहाँ पर व्यक्ति को साइन करना होगा और साथ ही साथ डिक्लेरेशन भी मेंशन करना होगा, यानी बताना होगा कि हम फलाना व्यक्ति हैं, हम वोट कर रहे हैं। इसके बाद क्या करना है, ये जितने भी कागजात वगैरह हुए सबको बड़े इन्वेलप में रख देना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद साधारण डाक के द्वारा रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा बताए गए पते पर इसको भेज देना है।